हेलो दोस्तों, तो कैसे हो आप लोग? उम्मीद करता हूँ आप सब बढ़िया होंगे। तो दोस्तों, आज की हमारी वीडियो है Kedarnath के ऊपर, कैसे Kedarnath ki puri history, कैसे कैसे केदार Kedarnath मंदिर की शुरुआत हुई और क्या-क्या पुरानी उसके रिगार्डिंग मान्यताएं हैं। तो चलिए वीडियो को करते हैं शुरू। दोस्तों, हिंदू धर्म अनुसार चार धाम की यात्रा करना बहुत ज़रूरी है। इस यात्रा का आध्यात्मिक महत्व है। जिस व्यक्ति के मन में वैराग्य और धर्म की ज्योति जल रही है उसे यहाँ ज़रूर जाना चाहिए। दोस्तों, ये चार धाम हैं बद्रीनाथ, द्वारकाधीश, जगन्नाथ और रामेश्वरम। इस वीडियो में हम बात करेंगे बद्रीनाथ धाम के बारे में और उसके बीच में पड़े एक महत्वपूर्ण धार्मिक स्थल Kedarnath के बारे में। उत्तराखंड में जब बद्रीनाथ धाम की यात्रा करते हैं तब यहाँ स्थित गंगोत्री, यमुनोत्री और Kedarnath की यात्रा किए बिना तीर्थ पूरा नहीं माना जाता है। जो उस यात्रा होती है वो सफल नहीं मानी जाती है। दोस्तों, अब हम बात करते हैं Kedarnath तीर्थ के बारे में। Kedarnath मंदिर भारत के उत्तराखंड राज्य के रुद्रप्रयाग जिले में स्थित है। उत्तराखंड में हिमालय पर्वत की गोद में Kedarnath मंदिर बारह ज्योतिर्लिंग में सम्मिलित होने के साथ साथ चार धाम और पंच केदार में से भी एक है। यह उत्तराखंड का सबसे विशाल शिव मंदिर है जो कंटवा पत्थरों के विशाल शिलाखंडों को जोड़कर बनाया गया है। ये शिलाखंड भूरे रंग की है। मंदिर लगभग छः फुट ऊंचे चबूतरे पर बना है। Kedarnath धाम और मंदिर तीन तरफ पहाड़ों से घिरा है। एक तरफ करीब बाईस हजार फुट ऊंचा Kedarnath पर्वत और दूसरी तरफ इक्कीस हजार छः सौ फुट ऊंचा खर्चकुंड पर्वत और तीसरी तरफ बाईस हजार सात सौ फुट ऊंचा भरतकुंड पर्वत है। Kedarnath मंदिर न सिर्फ पहाड़ बल्कि पांच नदियों का भी संगम है। यहाँ मंदाकिनी, मधुगंगा, क्षीरगंगा, सरस्वती और स्वर्णगौरी का संगम है। लेकिन दोस्तों, इन नदियों में से कुछ का अब अस्तित्व नहीं रहा है, लेकिन अलकनंदा की जो सहायक नदी है मंदाकिनी, उन पांच में से अभी भी मौजूद है। Kedarnath धाम के इतिहास के अनुसार Kedarnath धाम में स्थित शिवलिंग बारह ज्योतिर्लिंगों में से एक है। ज्योतिर्लिंग के दर्शन मात्र से ही समस्त पापों से मुक्ति मिल जाती है। Kedarnath मंदिर के किनारे में केदारेश्वर धाम स्थित है। पत्थरों से बनी कतरुई शैली से बने केदारनाथ मंदिर के इतिहास के बारे में कहा जाता है कि इसका निर्माण पांडव वंश के जन्मजय ने करवाया था, लेकिन ऐसा भी कहा जाता है दोस्तों कि इसकी स्थापना आदि गुरु शंकराचार्य ने की थी। केदारनाथ के पुजारी मैसूर के जंगम ब्राह्मण ही होते हैं। अगर दोस्तों आपको वीडियो पसंद आ रही हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर देना और प्लीज़ अगर पहली बार चैनल पर विजिट कर रहे हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर देना, क्योंकि आगे भी मैं ऐसी वीडियो लाता रहूं, इससे मेरे को मोटिवेशन मिलेगा। तो चलिए वीडियो को करते हैं शुरू। ऐसा भी माना जाता है कि हिमालय के केदार पर्वत पर भगवान विष्णु के अवतार महातपस्वी नर और नारायण ऋषि तपस्या करते थे। उनकी आराधना से प्रसन्न होकर भगवान शंकर प्रकट हुए और उनके प्रार्थना अनुसार ज्योतिर्लिंग के रूप में सदा वास करने का वर प्रदान किया। ऐसा भी माना जाता है कि महाभारत के युद्ध में बिजी होने पर पांडव भातृ हत्या के पाप से मुक्ति पाना चाहते थे। इसके लिए वे भगवान शंकर का आशीर्वाद पाना चाहते थे, लेकिन भगवान शंकर पांडवों से गुस्सा थे। भगवान शंकर के दर्शन के लिए पांडव काशी गए, पर भगवान शंकर पांडवों को वहां नहीं मिले। वे लोग उन्हें खोजते हुए हिमालय तक आ पहुंचे। भगवान शंकर पांडवों को दर्शन नहीं देना चाहते थे, इसलिए वे वहां से अंतर्ध्यान होकर केदार जा बसे। दूसरी ओर पांडव ही लगन के पक्के थे, वे उनका पीछा करते करते केदार पहुंच ही गए। भगवान शंकर ने बैल का रूप धारण करके अन्य पशुओं में जा मिले। पांडवों को संदेह हो गया कि भगवान शंकर इन पशुओं के झुंड में उपस्थित हैं। तभी भीम ने अपना विशाल रूप धारण कर दो पहाड़ों के बीच में अपने पैर फैला दिए। दोस्तों आपको तो पता होगा कि भीम कितना बलशाली था। अन्य सब गाय बैल तो निकल गए, पर शंकर जी रूपी बैल का रूप धारण कर पैर के नीचे जाने को तैयार नहीं हुए। तब भीम ने पूरी ताकत से बैल पर झपटे। जो भीम थे वो पूरी ताकत से बैल पर झपटे, लेकिन बैल भूमि में अंतर्ध्यान करने लगा। तब भीम ने बैल की पीठ का भाग पकड़ लिया। भगवान शंकर पांडवों की भक्ति दृढ़ संकल्प देखकर प्रसन्न हो गए। उन्होंने तुरंत दर्शन देकर पांडवों को पाप से मुक्त कर दिया। उसी समय से भगवान शंकर बैल की पीठ की आकृति पिंड के रूप में श्री केदारनाथ धाम में पूजे जाते हैं। तो दोस्तों, आज की हमारी वीडियो आपको कैसी लगी? अगर दोस्तों आपको वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। तो ठीक है दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए बाय। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।